नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि अभी की जो आज की ताज़ा खबर आई है कि हिमाचल प्रदेश में एक दिन में जो है 116 नए कोरोना मरीज़ जो हैं आए हैं। तो कहाँ के ये पॉजिटिव मरीज़ आए हैं, इसकी पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। तो अब कितने एक्टिव केस, कुल कितने आंकड़ा जो है पहुँच चुका है हिमाचल प्रदेश में कोरोना केसेस का, इसकी पूरी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। तो वीडियो पर एंड तक बन रही है। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया वो साथ में बेल आइकन को दबा लें ताकि आप तक मेरी हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को जो है शुरू करते हैं। तो देख सकते हैं जो आज की ताज़ा खबर, अभी की ताज़ा खबर आई है कि एचआरटीसी के वाइस चेयरमैन कोरोना पॉजिटिव, प्रदेश भर में 116 संक्रमित। तो एचआरटीसी के वाइस चेयरमैन समेत जो है 116 नए पॉजिटिव केस जो है आए हैं। तो राज्य सचिवालय में मुख्यमंत्री के उप सचिव के बाद अब कार्यालय की एक महिला कर्मचारी और उसका बेटा भी कोरोना पॉजिटिव निकला है। महिला राजभवन के समीप एक सरकारी कॉलोनी में रहती है। मामला सामने आने के बाद सचिवालय से लेकर राजभवन तक जो है हड़कंप मच गया है। इसके अलावा हमीरपुर में एचआरटीसी के वाइस चेयरमैन एवं नदौन के पूर्व विधायक संक्रमित हुए हैं। उन्होंने संपर्क में आए लोगों से अपील की है कि वे अपने कोविड टेस्ट करवा लें। आयकर विभाग शिमला में तैनात एक कर्मचारी और एक एचपीयू के एमबीए विभाग में कार्यरत कर्मचारी संक्रमित निकला है। इसके अलावा मंडी में शादी से तीन दिन पहले सेना का जवान और बिलासपुर में नाके पर तैनात पुलिसकर्मी भी पॉजिटिव आया है। प्रदेश में रविवार को कुल जो है 116 कोरोना के मामले जो हैं सामने आए हैं। सताईस मरीज ठीक हुए हैं। तो 116 आए तो सिर्फ सताईस मरीज ठीक हुए हैं। उधर हिमाचल हाईकोर्ट अब उनतीस जुलाई तक जो है बंद रहेगा। पहले सोमवार से हाईकोर्ट खोलना था। बता दें कि उप सचिव के पॉजिटिव आने के बाद सीएम जयराम पहले ही होम क्वारंटीन हैं, उनका सोमवार को टेस्ट होगा। इसके अलावा शिमला शहर में विधानसभा व संजौली में रहने वाले दो लोग भी पॉजिटिव पाए गए हैं। उपायुक्त शिमला अमित कश्यप ने बताया कि रेलवे बोर्ड बिल्डिंग में आयकर विभाग का एक कर्मचारी और हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी में एमबीए विभाग का एक कर्मचारी जो है कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। एसडीएम शहरी मंजीत शर्मा ने बताया कि रेलवे बोर्ड बिल्डिंग में आयकर विभाग का कार्यालय तथा एचपीयू समर हिल का एमबीए विभाग आगामी आदेशों तक बंद रहेगा। दोनों कार्यालयों के अधिकारियों व कर्मचारियों को घर में क्वारंटीन होने के निर्देश दिए हैं। सोलन जिले के औद्योगिक क्षेत्र बीबीएन में इकतालीस पॉजिटिव केस आए हैं। सिरमौर जिले में पॉजिटिव आए सोलह मामलों में बारह गोविंदगढ़ मोहल्ले के हैं और चार पांवटा के हैं। शिमला के टुटू में एक ही परिवार के पांच लोग और सराहन में आईटीबीपी के चार जवान जो है संक्रमित निकले हैं। कांगड़ा के अब पटियार के बुजुर्ग की कोरोना से जो है मौत के बाद उनके परिवार के सात सदस्य जो है पॉजिटिव पाए गए हैं। इसके अलावा अहमदाबाद से लौटा सेना का जवान जो है संक्रमित निकला है। मंडी में दस लोगों को कोरोना हुआ है। इनमें एक सैनिक की उनतीस जुलाई को शादी थी जो स्थगित करनी पड़ी। हमीरपुर में छः, ऊना में दस संक्रमित हुए। बिलासपुर के गरामोड़ा अंतर्राज्यीय बैरियर पर तैनात एक और पुलिस जवान समेत पाँच संक्रमित हुए हैं। प्रदेश में अब तक जो है दो हज़ार एक सौ छिहत्तर कोरोना के मामले सामने आ चुके हैं। इनमें एक हज़ार एक सौ अट्ठानवे ठीक हो चुके हैं और नौ सौ उनचास जो है एक्टिव केस हैं। बारह मरीजों की जो है कोरोना जान ले चुका है। तो बीबीएन में सबसे ज़्यादा संक्रमित सोलन के बीबीएन में इकतालीस, शिमला में बीस, सिरमौर में सोलह, ऊना में दस, कांगड़ा में आठ, मंडी में दस, हमीरपुर में छः, बिलासपुर में जो है पाँच मामले जो है आए हैं। बीबीएन क्षेत्र में पूर्ण लॉकडाउन, सीमाएं भी सील। कोरोना के मामला बढ़ने के बाद रविवार को औद्योगिक क्षेत्र बद्दी, बरोटीवाला, नालागढ़, बीबीएन में पूर्ण लॉकडाउन रहा, जबकि सभी सीमाएं भी सील कर दी गई हैं। यह लॉकडाउन मंगलवार सुबह छः बजे तक लागू रहेगा। पहले दिन लोग घरों में ही रहे। कुछ लोग पैकेट बंद दूध के लिए बाहर निकले, लेकिन उन्हें मायूस लौटना पड़ा। छूट के बाद बावजूद दवा की दुकानें भी बंद रही। पुलिस ने बीबीएन के समस्त बैरियरों व प्रमुख स्थानों की सीसीटीवी व ड्रोन कैमरों से निगरानी की। पुलिस जिला बद्दी ने बरोटीवाला बैरियर को पूर्णतः तार लगाकर सील कर दिया है। बद्दी बैरियर से जरूरी सामान की आवाजाही हो रही है। पैरामेडिकल स्टाफ की गाड़ियों को भी छूट दी जा रही है। नेशनल नेशनल हाईवे होने के कारण जो वाहन बिलासपुर या कुल्लू जाने थे उनको भी हिदायत देकर अनुमति दी गई। केमिस्ट एसोसिएशन के प्रधान मनोज कौशल ने बताया कि दवा की दुकानें खुली रखते तो लोग कोई ना कोई बहाना बनाकर दवा लेने आ जाते, लिहाजा दुकानों को भी बंद रखा गया है। तो इस प्रकार देख सकते हैं आप, हिमाचल प्रदेश में जो है 116 कोरोना के पॉजिटिव मामले आए हैं, तो उनतीस ठीक हुए हैं। तो आंकड़ा जो है 2000 के पार पहुंच चुका है, 2100 प्लस। तो ये थी दोस्तों अभी की आज की जो है ताज़ा खबर। अगर आपने अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किया तो शेयर करके लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।